हलो दोस्तों सिंपल वोईस के इस मंच पर आपका स्वागत है रंग सफर की सकड़ी में आज पेश है एक मोनोलोग कुछ साल पहले मैंने रंजीत कबुर के डिरेक्शन में एक प्ले किया था जिसका नाम था हम रहे नहाँ ये मोनोलोग उसी प्ले से है शरीतर का नाम है केके जेहां बेश साल पहले मैं बिलकुल वही था एक डरा हुआ सहमा हुआ अजेनेपी और जो मैंने किसी तरह से इस घर में इंट्री पाली तो मुझे लगा था कि मैं कहीं उपर पहुंच जाओंगा और मुझे ऐसा महसूस भी कराया गया था कि मैं कहीं उपर पहुंच जाओंगा इसी लिए मैं चिप का रहा यही मेरी हास आदत थी कि मैं जब भी कोई चीज पाना चाहता था चिप का रहता था और इसी वजा कर मैंने वो सब कुछ हासिल कर लिया जो मैं करना चाहता था हाला कि मैं इस शेहर में निया निया आया था आप घबराईये मैं मैं अपनी लाइफ इस्टोरी बिलकुल नहीं सुनाओंगा मैं तो सिर्फ इतना कहूंगा कि मैं आप लोगों को एक पैसा नहीं दूगा मैं कंजूस नहीं पूछलो निदी से लगिन जब मैं पहली बार इस घर में आया था और आप लोगों की शानों शौकत का दिखावा देखकर खास कर रॉबिन तुम्हारा मैंनो उसी वक्त है कि या था कि अगर जिन्दगी में मेरे पास कभी पैसा आया तो उसमें से चवणने भे तुम लगों को नहीं दिखा तो यह है केके की स्पीच आप अपने वोईस और स्पीच को डिवलेप करने के लिए अभ्यास के लिए इससे मोनोलोग का इस्तवाल कर सकते हैं